विपक्ष कह रहा है कि मोदी सरकार के बही खाते में कुछ भी नया नहीं है और ये मिडल क्लास के लिए मुश्किले लेकर आया है लेकिन सरकार क्या सोचती है कुछ देर पहले मैंने वित्तराजमंत्री अनुराख ठाकुर से ये जानने की कोशिश की कि आखिर क्यों सरकार ने आपको बड़ा बंपर वोट दिया है इंचुनाओं के अंदर और इंकम टेक्स लाग में परिवर्तन होगा लेकिन ऐसा नहीं हुआ समाज के कोई वर्गो सबका योगदान हुआ तभी बंपर सीटे जीत कर आपाए अगर आप देखे तो आज से चार-पांच महिने पहले ही बजट में जो हिंदोस्तान के दियास में कभी नहीं हुआ था पांच लाक रपे की आए तक आपको कोई टेक्स नहीं देना है ये भी मोधी सरकार ने करके दिया था और आपके यहां पर रोजगार ज़्यादा बढ़ सके ज़्यादा नवेश हो तो जो कंपनी जो पहले 2.500 क्रोड पे तक की टर्नोवर वालों को 25% तक टेक्स देना पड बढ़ी रहात हैं लगभग 99.3% उसमें कवर हो जाते हैं मात्र पॉइंट 7% लोग हैं जिनको 30% टेक्स देना पड़ेगा तो कुल मिलाकर उनको लाब मिला जो हमारे स्टार्ट अप इंडिया है जो हमारे युवा है जो नया कुछ करना चाहते हैं अंतरपनेवर बनना चाह बाता था फिर वैलुएशन की बात की जाए इंकम टेक्स के नोटिस की बात की जाती थी फिर जब वो अपना घर बेच के पैसा लगाते थे तो उसके उपर लॉंग टर्म कैपिल गेन की बात की जाती थी इन सब में इतनी बड़ी रहात दी है तो युवा वरक को निरेंदर सब लाब मिलेगा घ्रामीन क्षेतर में स्किल डिवेल्मेंट उन स्क्षेतरों में बात की गई जहां पर आज तक फोकस नहीं किया गया इस से ग्रामीन क्षेतर से लेके शैरी तक सब को लाब मिलेगा स्टैंड अप इंडिया प्रोग्राम में जिस तरह से S.C.S.T. समाज शानदार बढ़त लेते हुए काम किया है अब उस दिशा में मौरा की काम करने वाले उसको और इंटरप ने उस कैसे बनाए कैसे उनका आए के साधन बन पाए वाकि इंफरास्ट्रक्चर में हमने देखा पांस साल में अच्छा काम हुआ बड़िया काम हुआ देश के अंदर लेकिन अब अगले पांस साल के लिए जो टार्गेट है वो सो लाग करोड रुपे का है बहुत बड़ा अमाउंट है अल्मोस्ट एक साल एक साल अगर हम बीस इसलिए मैंने कहा जैसे मानलीजी हमने अपनी जो सरकार की company न में भी अपना इर्षा कम करके कैसे कैसे पैसे ज्हादे तो पायगा सके और summar हो रीटेल सेक्टर में है उसको नौमस थोड़े एस करने की बात कही गई उसमें उससे लाब मिल पाएगा और किन-किन क्षेत्रों में FDIs आ सकती हैं जैसे रेलवे का क्षेत्र है अगर आपको उसक्षेत्र में आधार बू धांचा सुद्रिड करना है तो आपको हर साल उसके बहुत पैसा चाहिए सरकार मालीजी 53,000 क्रोड पे उसमें देती आप बढ़ाकर 60-65,000 क्रोड पे अकर भी देगी तो उससे कही गुना ज़्यादा पैसा आपको प्राइवेट खेत्र से लाना पड़ता है इसी दरह से सडकों में भी है लेकिन हमने पिछले कुछ वर्षों में बहुत सफलता के साथ करके दिखाया है डेजल और पेट धांचा पहुंचाना है आपको डेड़ लाग से ज़्यादा हेल्थ और वेलनेस सेंटर बनाने हैं आईश्मान भारत जैसी योजना को सुचार रूप से लागू करना है नए एम्स आई आई टी ये सब बनाने हैं सवा लाक किलोमेटर की ग्रामीन सडकें आपको पीम जीए स्वाई में बनानी है नाशनल हाईवे पहले से जादा बनाने हैं गंगा की सफाई के साथ सथ बाकी नदियों को साफ करके पानी हर घर जल की बात अधारबू धांचे में इंफ्राजक्चर के सेक्टर में बहुत निवेश आपको करना है आखिरकर वो पैसा कहां से आएगा या तो डिरेक्ट टेक्स किया जाए कि आम आदमी को सीधा टेक्स कर दिया जाए तो गिने चुने लोगों पर उसका बोज पढ़ता है तो आखिरकार जब दुनिया भर में तेल के दाम कम हुए तो हर व्यक्ति को उसका लाब दिया गया हमने तेल के दाम लगा अतार पेट् हमारे बच्चों के पास अच्छी शिक्षा नहीं होगी तो क्या होगा अच्छी स्वास्त की सुविधा नहीं होगी बच्चे कूप होच्न का शिकार होंगे तो कहा अगे बढ़पाएं源 और पैसा कहीं नहीं से तो diesem मैं एक आखरी सवाल आप से जानना चाहता हूं हाल ही में पश्ची मंगाल से मामला निकल कर सामने आया है जहां पर सेंट्रल स्पॉंसर्ट स्कीम थी उसमें टीमसी के लोगों ने कट मनी ली यह बहुत गंभीर बात है कि जो गरीब के विकास के लिए पैसा दिया गया था कि उसको दो कमरे का मकान मिल जाए एक कमरा बन जाए सिट ढखने के लिए पक्की छत मिल जाए उसमें से भी कट मरी क्या सोच है यह और ममता जी के नाको तले यह सब हो रहा था और देखिए कि ग्यान था और अब यह कहरें कि वो पैसा वापिस करें मुझे लगता उनको इस्तीफा दे देना चाहिए आखिरकार इस पे कोई गंभीर कदम क्यों ना उठाए जाए आखिरकार यह पैसा किस का है उस टेक्सपेयर का है जिसने देश को आगे बढ़ाने के लिए अपनी इम गया उसमें से भी कट मनी खाई गई इस पर उचितकार भाई बनती है तो आप कह रहे हैं कि आने वाले समय में इस विशे पर जांच हो सकती है हिंदोस्तान के एक एक रुपे पर अगर कोई चोरी करता तो निश्य तोर पर उस पर जांच होनी चाहिए लेकिन बात यह है कि जो लोग पहले शारदा, नारदा और चिट फंड घुटालों के पैसे खा गए वो अब कट मनी तक उस लेवल पर भी उतर आए तो ना जाने इस सरकार में कितना वहां पर खाया गया होगा केंदर की स्पांसर्ट स्कीमों में से कितना खाया गया तो राज्ये की स्कीमों में से क्या-क्या होता होगा इसकी तो आप में और कल्पने यहां बैठ कर नहीं कर सकते तो इस दिशा में तो जो बड़े से आपके लिए धन्यवादी है